हेलो फ्रेंड्स, मैं अजय सिसोदिया और आप देख रहे हैं MongoDB. तो आज हम देख लेते हैं, एक तो फ़िल्टर तो हम देख ही रहे हैं, यानी क्वेरी तो हम लिख रहे हैं फर्स्ट वाले, ठीक है। अब हम projection का और देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने फाइंड किए सारे जो documents हैं आपको यहाँ शो हो रहे हैं, ठीक है। जैसे MySQL में रिकॉर्ड्स होते थे, यहाँ पर documents है। तो सबसे पहले आपको ये तो पता है कि कर्ली ब्रैकेट लगाते हैं, तो मैं एक थोड़ा सा टेस्टिंग कर लेते हैं। मैं एफ नेम के बाद सिंपल कोई कोट्स नहीं लगाता हूँ और इसे एंटर किया तो ये कह रहा है गीता इज़ नॉट डिफाइंड. चलिए ठीक है, यहाँ फिर हम लगा लेते हैं डबल कोट्स और ये देखिए ये हमारा documents जो है शो हो रहा है, ठीक है। फिर थोड़ा चेंज करके देख लेते हैं इसको, हम इसमें भी डबल कोट्स लगा लेते हैं, एंटर करते हैं, ये भी ठीक से काम कर रहा है। तो ऐसे ही हम कुछ कुछ एरर देखा करेंगे। चलिए यहाँ चलते हैं, फाइंड किया मैंने और एक यहाँ लिखा मैंने एफ नेम, ये तो आपको पता ही है कि यहाँ पर जेसन के फॉर्मेट में लिखना होता है, और उसमें लिखा मैंने गीता, और यहाँ मैंने एक गलती की है, आप पहचाने ज़रा, ठीक है। यहाँ मैंने क्या नहीं लगाया, देखा एंटर किया, ये गलत आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि फिर से वही गलती कि स्टार्टिंग में हमने कर्ली ब्रैकेट स्टार्टिंग और लास्ट में हमने, यानी कि ऑब्जेक्ट के अंदर हमें इसे लिखना था, जैसे जावास्क्रिप्ट में ऑब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट के अंदर लिखते हैं आप, तो मैंने कर्ली ब्रैकेट्स लगा दिए लास्ट में, स्टार्टिंग और लास्ट में। अब ये ठीक आ रहा है। कलर आप देख सकते हैं, देखिए मैंने 33 को पहले कोट्स में नहीं रखा था तो रिजल्ट उसने नहीं दिखाया था, मैंने उसको कोट्स में डबल कोट्स में रखा तो यहाँ पर बिल्कुल ठीक रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। तो दो फील्ड को लेकर मैंने सर्च कर लिया। अब मैं करता हूँ एक फील्ड को लेकर, मैंने आगे लिखा एज लिखा और एज लिया मैंने 33। तो मेरे पास ये दो documents हैं, इस तरह से दोनों यहाँ पर आने चाहिए। तो जैसे ही एज लिखा तो देखिए दोनों documents शो कर दिए उसने थर्टी एज 33 पर, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखता हूँ 1, तब ये क्या करेगा, तब दोनों में से एक ही रिकॉर्ड दिखाएगा, ठीक है। कितने भी रिकॉर्ड्स होंगे उसमें फाइंड वन में एक ही दिखाएगा और वो भी स्टार्टिंग वाला दिखाएगा। चलिए फिर लिखते थे फाइंड, और यहाँ मैं ले लेता हूँ एक कर्ली ब्रैकेट और इसको मैं छोड़ देता हूँ ब्लैंक, या अभी लिख लेते हैं एफ नेम, और एक एफ नेम में मैं ले लेता हूँ, जैसे मैंने ले लिया अजय नाम, तो इस तरह से ये रिकॉर्ड निकल गया, ठीक है। इसे दो फील्ड लेकर कर सकते हैं, तीन फील्ड लेकर कर सकते हैं। अभी हम देखने वाले हैं projection में, और आईडी लेकर भी कर सकते हैं, ठीक है। आईडी भी मैं यहाँ पर, दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। काफ़ी मेहनत लगती है इसे बनाने, वीडियोस बनाने में, और मैं इसी तरह से वीडियोस लेकर आता हूँ। अब मैं यहाँ पर आईडी के बेस पर देखते हैं फ़िल्टर करके। तो फर्स्ट जो होता है, फर्स्ट में हमारा आता है क्वेरी, मतलब कि फ़िल्टर हम लगाते हैं क्वेरी फ़िल्टर के साथ, ये किया फाइंड, और ये फर्स्ट वाले में हमने यहाँ ले लेते हैं आईडी, मतलब हमें आईडी वाले रिकॉर्ड चाहिए। तो यहाँ मैंने एक आईडी दे दी, ये वाला रिकॉर्ड चाहिए जिसकी आईडी दिस है, ठीक है। ये आईडी डिफ़ॉल्ट बनती है और किसी वीडियो में बताऊंगा हम अपनी आईडी कैसे बना सकते हैं, अपनी आईडी कैसे हम दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये रिकॉर्ड्स आ गए, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, पहले कर्ली ब्रैकेट्स को ऐसे रखते हैं ऑब्जेक्ट को, सेकंड वाले में हम सिर्फ आईडी को जीरो रख देते हैं, यानी कि आईडी फॉल्स। तो जो फॉल्स रखेंगे projection में, ये होता है projection, तो वो आईडी शो नहीं करेगा, ठीक है, वो फील्ड नहीं आएगा। एल नेम को मैंने जीरो किया, जीरो मतलब फॉल्स है, फॉल्स किया तो यहाँ से वो फील्ड भी हाइड हो जाएगा। ऐसे ही मैं आगे बढ़ता हूँ और दिखाता हूँ, मैं एज को भी फॉल्स कर देता हूँ। तो देखिए इस तरह से जो फील्ड आपको projection का जो ऑप्शन है उसमें वो आएंगे, जो फील्ड आपको हाइड रखने हैं। मैं एज को वन ले लेता हूँ, can not inclusion on the field age in exclusion projection, यानी कि वन आपको यहाँ पर लिखेंगे तो ट्रू, वन मीन्स होता है ट्रू, तो वो ट्रू तो आपका चल ही रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर वो एरर शो करेगा एक्सक्लूसिव projection की। चलिए मैं इसको वन जीरो कर देता हूँ, दोनों को फॉल्स, तो यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। यहाँ मैंने एज लिया फॉल्स, ठीक है, तीनों फॉल्स ले लिए मैंने, तीनों फॉल्स, तो इस तरह शो होगा। मैंने जैसे ही वन किया तो वही projection, इसको हटा देता हूँ मैं, यहाँ रखता हूँ वन, तो देखिए वो यहाँ पर एल नेम को वन शो कर रहा है, ठीक है, यानी कि एल नेम दिखा रहा है मुझे, और यहाँ पर मुझे आईडी भी वन किया मैंने तो आईडी और एल नेम दिखा रहा है। तो दोस्तों भी इस वीडियो में इतना ही था projection के बारे में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वीडियो में कुछ और लेकर आऊँगा मैं ऑपरेटर के साथ, ठीक है। जो ऑप्शन, जो ऑपरेटर होते हैं वो हम।